नमस्ते विद्यार्थियों, डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं और अभी हम आठवीं कक्षा के इतिहास के नवें अध्याय, जिसका नाम है जाति व्यवस्था की चुनौतियाँ। तो बच्चों, स्क्रीन पे आप फोकस कीजिए, देखिए यहाँ पे जाति व्यवस्था की चुनौतियाँ यानी कि चैलेंजेज ऑफ कास्ट सिस्टम है ना। तो आप अपने जेसीईआरटी पाठ्य पुस्तक के पेज नंबर 114 पे फोकस कीजिए और चलिए हम देखते हैं कि इस चैप्टर में हमें क्या कुछ पढ़ना है। तो शुरुआती जो पैराग्राफ है वहाँ पे आप ध्यान लगाइए स्टूडेंट्स। देखिए, 19वीं शताब्दी का धार्मिक और सामाजिक पुनर्जागरण आधुनिक भारतीय इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना है। इसने भारतीयों को आत्मनिरीक्षण करने के लिए मजबूर किया। कंपनी की पाश्चात्य शिक्षा नीति से आधुनिक युवा वर्ग चिंतित हो गए। समाज सुधारकों ने जातीय गैर बराबरी का विरोध किया। भारतीय समाज में व्याप्त कुरीतियों एवं बाह्य आडंबरों को खत्म करने की कोशिश की। इस अध्याय में हम जाति और समाज सुधार के लिए किए गए प्रयासों को जानने का प्रयास करेंगे। बच्चों, पहली लाइन में देखिए 19वीं शताब्दी लिखा हुआ है। 19वीं शताब्दी का मतलब होता है सन 1801 से लेकर के 1900 तक का कालखंड, यानी कि 100 वर्षों का कालखंड। तो हम 19वीं शताब्दी के उस धार्मिक और सामाजिक पुनर्जागरण के संदर्भ में जानने का प्रयास करेंगे जो हमारी वर्तमान जो व्यवस्था है, जो वर्तमान सामाजिक स्थिति है, वहाँ तक परिस्थितियों को लाने में किस प्रकार से महत्वपूर्ण रहा, किस प्रकार से उस वक्त हमारे समाज में जो कुरीतियाँ थीं और बाह्य आडंबर थे तो उसको ख़त्म करने का प्रयास किया गया और इस बीच हम किन-किन परिस्थितियों से गुजरे, कैसे हमारी शिक्षा व्यवस्था में भी परिवर्तन आई। और स्क्रीन पे आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि लॉर्ड मैकाले जब 1835 में भारत आते हैं तो वो अंग्रेजी शिक्षा पद्धति की वकालत करते हैं। तो इस संदर्भ में हम विगत चैप्टर्स में भी पढ़ चुके हैं। तो लॉर्ड मैकाले के बारे में ज़्यादा कुछ बताने की मुझे अभी आवश्यकता नहीं है, चूँकि मैं इनके बारे में पहले आपको बता चुका हूँ। तो आप पेज नंबर 114 के दूसरे उदाहरण, दूसरे पैराग्राफ पे आप फोकस कीजिए स्टूडेंट्स। देखिए, अठारहवीं उन्नीसवीं सदी में भारतीय समाज में अंधविश्वास का काफ़ी जोर था। जी हाँ, बिल्कुल था। जाति व्यवस्था के कारण समाज उच्च एवं निम्न वर्ग में बढ़ता दिखाई देने लगा। निम्न वर्ग के प्रति उच्च वर्ग का व्यवहार उचित नहीं था। छुआछूत की समस्या ने इस खाई को और गहरा किया। इन परिस्थितियों में राम मोहन राय सरीखे समाज सुधारकों ने जाति व्यवस्था की आलोचना की। कई संगठनों एवं सामाजिक पुनर्जागरण के लिए प्रयास प्रारंभ किए। उन्होंने ईसाई मिशनरियों की तरह संगठन के माध्यम से समाज में सुधार लाने की कोशिश की। तो स्टूडेंट्स, हम आगे देखते हैं सामाजिक जीवन में जाति व्यवस्था। तो हमारे देश में जो सामाजिक जीवन में जो जाति व्यवस्था थी उस वक्त, उसको हम लोग देखते हैं पेज नंबर 115 पे। तो बच्चों, आप लाइन बाय लाइन देखिए, समझने की आप प्रयास कीजिए। प्राचीन काल में समाज में कोई जाति नहीं थी। आ, बिल्कुल सही है। कर्मों के आधार पर समाज में चार प्रकार की वर्ण व्यवस्था पाई जाती थी, जिसे हम लोग ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र कहते थे। जो लोग पूजा पाठ करवाते थे उन्हें ब्राह्मण, युद्ध करने वाले को क्षत्रिय, व्यापार करने वाले को वैश्य और अन्य कर्म करने वाले को शूद्र की श्रेणी में रखा जाता था। और समाज ने उच्च वर्ग का दर्जा क्रमानुसार ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र को दिया गया था। बाद में यही वर्ण व्यवस्था समाज में जाति व्यवस्था का रूप ले लिया। तो स्टूडेंट्स, जिस जाति व्यवस्था को हम लोग आज देख रहे हैं वो कहीं ना कहीं वो वर्ण व्यवस्था का ही एक, एक रूप है, है ना। तो उच्च वर्ग के लोगों द्वारा निचले वर्ग के लोगों का लगातार शोषण का शिकार होने लगा। ऊंच नीच का भेद अब समाज में भयावह रूप धारण कर लिया। तब कई समाज सुधारकों के द्वारा इस भेदभाव को खत्म करने की कोशिश की गई। कई समाज सुधारक ऐसे थे जो जाति आधारित समाज व्यवस्था में होने वाले अन्याय के विरुद्ध थे। बिल्कुल सही बात है, कोई भी समाज तब तक तरक्की नहीं कर सकता है स्टूडेंट्स जब तक वो सामाजिक भेदभावों से ऊपर उठकर काम नहीं करता। तो स्टूडेंट्स, अब चलिए पेज नंबर 115 के दूसरे पैराग्राफ पे आप फोकस कीजिए, समाज सुधार के प्रयास।
उन्नीसवीं सदी के आरंभिक दशकों से देश के हर भाग में यह अधिकाधिक महसूस किया जाने लगा कि भारतीय समाज पिछड़ा हुआ है। तो पहले ये चीज़ें थीं या नहीं थीं या किस रूप में थी वो अलग बात है, लेकिन हम लोगों ने अपने आप को पिछड़ा हुआ कब महसूस किया? उन्नीसवीं सदी के आरंभिक दशक से, यानी कि उन्नीसवीं सदी का मतलब स्टूडेंट्स 1801 से लेके 1900 तक का समय है ना। तो 19वीं सदी के आरंभिक दशकों से देश के हर भाग में यह अधिकाधिक महसूस किया। देखिए स्टूडेंट, यहाँ लिखा हुआ देश के हर भाग में, यानी कि बंगाल में भी तो महाराष्ट्र में भी, तो मद्रास प्रेसिडेंसी में भी, मतलब हर क्षेत्र में यह अधिकाधिक महसूस किया जाने लगा कि भारतीय समाज पिछड़ा हुआ है और इसे सुधारना जरूरी है। राम मोहन राय ने जाति व्यवस्था की आलोचना करने वाले एक पुराने बौद्ध ग्रंथ का अनुवाद किया। स्टूडेंट्स, थोड़ा राम मोहन राय जी के बारे में हम लोग विशेष रूप से जानने का प्रयास करते हैं। इनके बारे में हम लोगों ने महिलाओं की स्थिति में सुधार जो चैप्टर है, विशेष करके हम लोगों ने सती प्रथा के संदर्भ में जब अध्ययन किया था तो हम लोगों ने राम मोहन राय के बारे में, राजा राम मोहन राय के बारे में काफ़ी कुछ जाना है। यहाँ उनके बारे में एक और बात जान लीजिए स्टूडेंट्स कि सन 1804 में उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम है तुहफातुल मुहाइदीन, है ना। और वो जो पुस्तक थी उसको फारसी भाषा में लिखा गया था, जिसका इंट्रोडक्शन अरबी भाषा में है, ठीक है। तो इसको हम लोग बांग्ला में एकेश्वरवादीदेर उपहार कहेंगे, यानी कि एकेश्वरवादियों का उपहार। ये किताब ना तो हिंदी में थी, ना बांग्ला में थी, ना अंग्रेजी में थी, बल्कि यह पुस्तक जो है फारसी भाषा में थी। तो आप समझ सकते हैं स्टूडेंट्स कि बांग्ला भाषा भी उस वक्त जो है कुलीन वर्ग के बीच उतना प्रचलित नहीं रहा होगा, इसलिए फारसी भाषा में वह पुस्तक राम मोहन राय ने लिखी थी। तो उसमें उन्होंने जाति व्यवस्था की आलोचना की थी और उस पुस्तक में उन्होंने एकेश्वरवाद के संबंध में भी काफ़ी कुछ लिखा था। तो ये सब चीज़ें जो हैं स्टूडेंट्स, विशेष करके भारतीय समाज में जो आज हम जिन चीज़ों को देख रहे हैं कि जो परिवर्तन आज हम देख रहे हैं, इसके पीछे लगभग 200 वर्षों का प्रयास है। हमारे बहुत सारे समाज सुधारक, वो चाहे राजा राम मोहन राय हों या प्रार्थना समाज से जुड़े हुए लोग हों, ब्रह्म समाज से जुड़े हुए लोग हों, है ना, या परमहंस मंडली से जुड़े हुए हमारे लोग हों, तो बहुत इसके पीछे प्रयास काम किया है और तब जाकर के आज हम काफ़ी कुछ अपनी जाति व्यवस्था में ये परिवर्तन मतलब ला पाए हैं। तो जाति व्यवस्था में बहुत ज़्यादा परिवर्तन तो नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी जो उच्च वर्ग और निम्न वर्ग वाली जो भावना थी, उन भावनाओं में बहुत कुछ परिवर्तन आया है और मानव मानव के प्रति कैसा व्यवहार करे, ये चीज़ें हम आज सीखने में सक्षम हुए हैं। तो समाज में सौहार्द बना रहना चाहिए स्टूडेंट्स, और हम लोगों के मन में ये बातें नहीं होनी चाहिए कि मैं फ़लानी जाति से हूँ, मैं फ़लानी जाति से हूँ, क्योंकि ये चीज़ें किसी भी देश को कमज़ोर करती हैं और किसी भी समाज को आगे बढ़ने में बाधक होती है है ना? तो ये चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं। अब चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग पेज नंबर 115 के सबसे अंतिम जो पैराग्राफ है उसको हम लोग फोकस करते हैं। देखिए वहाँ पे है परमहंस मंडली 1840, है ना? देखिए, प्रार्थना समाज ने सभी जातियों की आध्यात्मिक समानता पर बल दिया। यह संगठन भक्ति परंपरा का समर्थक था। जाति उन्मूलन के लिए काम करने के लिए बम्बई में 1840 में परमहंस मंडली का गठन किया गया। तो देखिए स्टूडेंट्स, परमहंस मंडली के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, ये आपको जाननी चाहिए। यह मंडली महाराष्ट्र का पहला सामाजिक धार्मिक संगठन था, महाराष्ट्र का पहला था स्टूडेंट्स, याद कीजिएगा। यह मंडली मुख्य रूप से जाति के नियमों को तोड़ने में रुचि रखते थे। उनकी सभाओं में तथाकथित निम्न जाति के लोगों द्वारा पकाया गया भोजन लिया जाता था। मंडली के द्वारा महिलाओं की शिक्षा और विधवा पुनर्विवाह की भी वकालत की गई थी। और इसे दुर्गाराम मेहता जी एवं दादूबा पांडुरंग और उनके दोस्तों के एक समूह ने शुरू किया था। तो स्टूडेंट्स, आप स्क्रीन पे तस्वीर देख सकते हैं। ये हमारे महान समाज सुधारक हैं, एक दादूबा पांडुरंग और दूसरे हैं दुर्गाराम मेहता। तो इनकी कर्म स्थली जो है स्टूडेंट्स महाराष्ट्र है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है हमारे लिए। तो कई चीज़ें और भी हैं स्टूडेंट्स जो इस चैप्टर में हम आगे पढ़ेंगे। तो ये विशेष करके जो परमहंस मंडली है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, उसके बारे में आप लोगों को जानना चाहिए। तो ये जो परमहंस मंडली था वो विशेष करके उच्च जाति और नीच जा, मतलब जो निचली जातियाँ थी उन उसके बीच जो है वो समानता लाने के प्रयास से ये लोग जुड़े हुए थे।
तो ये समाज सुधारक गुप्त बैठकों में भोजन और स्पर्श जैसे विषयों के परंपरागत जातीय नियमों का पालन नहीं करते थे। माने जो परंपरागत सिस्टम था, जो ट्रेडिशनल सिस्टम था, उसको ये लोग मानने के लिए तैयार नहीं थे। तो ये चीज़ें आज जो हम समाज में देखते हैं कि हम कैसे मिलजुल कर रहते हैं और जातीय पूर्वाग्रह आज समाज में उतना महत्वपूर्ण नहीं है, तो इसके पीछे हमारे समाज सुधारकों का काफ़ी कुछ योगदान है। तो बच्चों, एक चीज़ और महत्वपूर्ण है कि कोई भी चीज़ जो है वो शिक्षा से जुड़ी हुई होती है। तो जैसे जैसे हमारी शैक्षिक स्थिति में सुधार होता है, वैसे वैसे हमारी सामाजिक स्थिति में भी सुधार की संभावना रहती है। हम जातिगत दोषों से ऊपर उठते हैं और ये हमारी जो शैक्षिक उन्नति जो है वो जातिगत व्यवस्था की चुनौतियों को दूर करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। तो इसमें देखिए स्टूडेंट्स, ये अभी आप आपने देखा है स्क्रीन पे ईसाई मिशनरियाँ, है ना। तो ईसाई मिशनरियों का भी काफ़ी कुछ योगदान है। इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में काफ़ी कुछ काम किया है। तो कुल मिलाकर इस चैप्टर में हम आगे भी बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं। अभी फ़िलहाल आप इतना जान लीजिए कि इस अध्याय नौ में हम लोगों को जाति व्यवस्था की जो चुनौतियाँ विगत दो शताब्दियों के अंतर्गत हमने देखा है, समझा है, उसका हम अध्ययन करेंगे और कर रहे हैं। तो आप इस चैप्टर पे बने रहिए और जे का जो हमारा पाठ्य पुस्तक है उसको आप लाइन बाय लाइन पढ़ लीजिए और वीडियो से भी बने रहिए। विशेष करके जो महत्वपूर्ण बातें हैं उनको आप नोट भी करते जाइए। तो ठीक है स्टूडेंट्स, इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूं और शीघ्र आपके समक्ष मैं दूसरा वीडियो लेकर उपस्थित होऊंगा। धन्यवाद स्टूडेंट्स।